देखो यहां पर अपने पास question में given क्या है 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस अप्टू एंटरम्स ठीक है अपोन एंटरम्स है ठीक है अपोन 4 प्लस 7 प्लस 10 प्लस अप्टू यह भी एंटरम्स है ठीक है इस इकल टो गिवन है 20 अपोन 7 लोग 10 बेस पर अक्स ठीक है तो सबसे पहले तो इसका सम केसे निकल लेंगे हैं यह मार पास एफ़ी है जिसकी फास्ट रम इस इकल टो वन है और डिफ्रेंस 3-1 देखो 2 है फाइव माइनस 3 2 है और डिफ्रेंस है टूँए तो एपी का सम निगा लेंगे एंटरम्स तो एपी का समाझ ऐगा एंटबाई 2.2 इंट्व एक है वन प्लस एंट-1 एंटरम्स है तो गो इसी तरह हम इसमें देखेंगे है तो नमर योफ रम से मिए यह एक ए प्लस टूँ तू इन्टू फष्ट रहम है 4 प्लस एन माइनस 1 एन टरह से तो एन माइनस 1 और डी क्या है 4 माइनस दिएखो 7 माइनस 4 3 10 माइनस 7 3 तो हमें सा 3 आ रहा है दिफ्रेंस तो 3 रहेगा डिफ्रेंस 20 अपून 7 लोग 10 बेस X ठीक है यहाँ से हम क्या गरेंगे दिखो यहाँ से हम निकाल सकते हैं n by 2 से n by 2 कैंसिल ऑट हो गया और यहाँ पी क्या जाएगा दिखो उपर तो क्या रहा है 2 प्लस 2 एन माइनस 2 लिख सकते हैं इसको और नीचे क्या आ रहा है, 8 plus 3n minus 3 is equal to क्या है, 20 upon 7 log 10 base पे x, ठीक है, 2 से minus 2 cancel out हो गया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 2n upon 8 minus 3 क्या जाएगा, 5 plus 3n is equal to 20 upon 7 log 10 base पे x, ठीक है, यह 2 से जाएगा 10 times, तो हमार पास आ जाएगा, finally पने value आ गई एक, n upon 5 plus 3n, ठीक है, is equal to 10 upon 7 log 10 base पे x, यह हमार पास n and x में एक relation आ गया यहाँ से, ठीक है, एक relation n and x में given है, n is equal to log 10 base पे x, plus log 10 x by 2, plus log x to the power 1 by 2, इस तरह से 1 by 8, infinity से जाएगा, ठीक है, यहाँ कि n is equal to given है, log 10 x, plus log 10 x to the power 1 by 2, plus log 10 x to the power 1 by 4, plus log 10 base पे x to the power 1 by 8, plus इस तरह से यह, एक infinity series है, यह ही है, जो 1 by 2, 1 by 4, 1 by 8 इस तरह से, अब हमार पास एक log में property होती है, यदि कहीं भी आपके पास log 8 to the power b हो, तो इसको हम लिख सकते है, b log a, यानि कि जो power हो, multiply में आ जाएगी, तो यहाँ से हम क्या लिख सकते है, देखो, log 10 base पे x, plus, जो power हो, यह 1 by 2, यह multiply में आ जाएगी, यानि 1 by 2, log 10 x, plus, यह जो power 1 by 4 है, यह भी यहाँ पे आ जाएगी, multiply में, तो 1 by 4, log 10 x, plus, 1 by 8, log 10 x, ठीक है, up to infinity, ठीक है, अब देखो, n is equal to, इसमें से, सम में से log x common आ रहा है, तो log 10 base पे आ जाएगी, और अंदर क्या आ जाएगा, 1 plus, 1 by 2, plus, 1 by 4 को क्या लिख सकते हैं, 1 by 2 का स्क्वाइट, 1 by 8 को लिख सकते हैं, 1 by 2 cube, up to infinity, तो देखो, n is equal to, log 10 base पे x, is equal to, sorry, into, into में हैं यहाँ यहाँ पे, यह क्या बना रही है, जिसका common ratio क्या है, देखो, 1 by 2, 1 by, इसको इसमें डिवाड करोगे, तो 1 by 2 आएगा, इसको इसमें करोगे, तो 1 by 2 आएगा, तो infinity series का, gp का सम क्या होता है, यह पॉन 1 minus r होता है, यह मार फास, फास टर्म के है, 1, upon 1 minus r के है, डिवाड के है, तो यह 1 by 2 आएगा, तो यह आजाएगा, अपने पास, 2 into log 10 base पे x, ठीक है, यह आजाएगा, n is equal to, यह n की value पूट कर देंगे हम यहाँ पे, तो देखो, क्या जाएगा, वो टर्म क्या थी, n upon 5 plus 3 n is equal to 10 upon 7 log 10 base पे x, यह ही है, यह ही है, ठीक है, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, n की value पूट कर दे करेंगे, यह, तो यह क्या आजाएगा, यहाँ पे, 2 log 10 base पे x, अपन, 5 plus 2, पूट करेंगे, तो यहाँ पे 6, log 10 base पे x हो जाएगा, is equal to, 10 upon 7 log 10 base पे x, ठीक है, अब यहाँ से हम cross multiply करेंगे, तो यहाँ जाएगा, 14 log 10 base पे x का whole square, is equal to, 50 plus 60, 50, 50 plus 60, log 10 base पे x, ठीक है, इसको 2 से हम डिवाइट करेंगे, तो log 10 base पे x का whole square, is equal to, 25 plus 30, log 10 base पे x, ठीक है, अब हमारे पास, log 10 base पे x में, एक quadratic equation आ गई, minus 30 log 10 base पे x, minus 25 is equal to 0, ठीक है, यह लोग 10 base पे x हम क्या लिख सकते हैं, minus b, यहाँ कि 30, plus minus square root b square, यहाँ कि 900, minus minus plus हो जाएगा, 4 a का है, 7 and, ठीक है, 25, यह minus c, c minus में तो यहाँ पे plus आ गया, ठीक है, 2 into 7, 2 a तो 7 हो जाएगा, तो log 10 base पे x is equal to, 30 plus minus, 700 हो जाएगा, 700 plus 900, कितना हो जाएगा, 600, और 600 का क्या हो जाएगा, 40, upon 20, 2 into 7 कितना हो जाएगा, 14, ठीक है, यह आ जाएगा अपने पास, अब यहाँ से, log 10 base पे x is equal to, क्या जाएगा, देखो, log की value negative नहीं हो सकती, तो 30 minus 40 तो हम negative तो लेने सकते हैं, positive लेंगे, तो positive क्या, 70 divided by 40, और 70 divided by 40 कितना हो जाएगा, यह 5 times, तो log 10 base पे x is equal to, जाएगा 5, अब log में हमारे पास एक प्रोपर्टी होते हैं, कहीं भी आपके बाएगा, log A base B is equal to, मान लो, x हो, तो B को हम लिख सकते हैं, A to the power x, ठीक है, यह है, जो base है, B is equal to, जाएगा, base की power x, ठीक है, तो यह से x is equal to, कहाएगा, base की power 5, यहनुकि 10 to the power 5, तो x की value आगे 10 to the power 5, तो x is equal to, चाहिए थाम है, तो 10 to the power 5 आजाएगी, ओकी, easy है,